Hello and welcome to Bollygrad Studios. दोस्तों, south film actress Rashmika Mandanna को फिल्म इंडस्ट्री में कदम रखे हुए अभी चंद ही साल हुए हैं। कम ही वक्त में एक्ट्रेस रश्मिका मंदना ने कन्नड़ सिनेमा से बाहर आकर तमिल, तेलुगु और अब हिंदी लैंग्वेज लोगों का भी दिल जीत लिया। रश्मिका मंदना ने कम वक्त में तीन ब्लॉकबस्टर फिल्में दी हैं और हाल ही में Pushpa रिलीज हुई allu arjun और Rashmika Mandanna स्टारर film Pushpa ने बम्पर कमाई करते हुए ऑल ओवर इंडिया में 200 करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई कर ली है। इसी के साथ ये फिल्म एक्ट्रेस के करियर की पहली हाईएस्ट ग्रॉसर फिल्म बन गई है। वहीं से पहले एक फिल्म आई थी सिलेरू नीकेवारू, महेश बाबू स्टारर, जिसमें रश्मिका मंदना भी थी। ये फिल्म तेलुगु फिल्म थी। फिल्म ने तेलुगु बॉक्स ऑफिस पर करीब करीब एक सौ छिहत्तर रुपए का कलेक्शन किया था। इससे पहले गीता गोविंदम, विजय देवरकोंडा स्टारर फिल्म रश्मिका मंदना की ये फिल्म जिसने बम्पर कमाई की थी और अपने खाते में 112 करोड़ रुपए जुटाने में सफल रही थी। किरिक पार्टी, रश्मिका मंदना की ये पहली कन्नड़ फिल्म किरिक पार्टी उनके करियर की डेब्यू फिल्म थी। इस फिल्म को ब्लॉकबस्टर का खिताब मिला था। फिल्म ने कन्नड़ सिनेमा से 41 करोड़ रुपए बटोरे थे। देवदास, नागार्जुन स्टारर फिल्म देवदास भी सुपरहिट रही थी। फिल्म ने तेलुगु बॉक्स ऑफिस पर 42 करोड़ रुपए का बिजनेस किया था। मतलब Pushpa के साथ साथ रश्मिका मंदना भी बॉक्स ऑफिस पर छा गई और हाईएस्ट ग्रॉसर फिल्म में एक नाम जुड़ गया है जो 200 करोड़ फिल्म ने कमाई की, Pushpa. वेल, आपको कैसी लगी थी film Pushpa? नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी अपनी राय शेयर करें। Thank you so much. देखते रहें bollygrad studios.